हेलो दोस्तों, मैं शाहबाज खान आप सभी का स्वागत करता हूं Singhkori Education के आप ही के अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों मैं आज आपके लिए लेकर आ गया हूं, जैसा आपको थंबनेल में दिख रहा है बिल्कुल साफ साफ कि lastminute tips, मतलब मैथ में अब एक दिन हमारे पास एग्जाम में बचा है और हमें क्या-क्या चीजों का ध्यान रखना है और क्या-क्या चीज हमें एक दिन में करनी है और क्या पेपर देते टाइम हमें क्या-क्या चीजों का बातों का ध्यान रखना है। तो दोस्तों मैं आप सभी को बताना चाहता हूं कि ऐसा कोई इस दुनिया में मतलब कोई स्टूडेंट नहीं, चाहे वो कितना ही टॉपर हो, चाहे वो कितना ही ब्रिलियंट स्टूडेंट हो, चाहे कितना ही लीजेंड हो, किसी भी बच्चे का 100% सिलेबस नहीं होता है। किसी ना किसी बच्चे का कुछ ना कुछ चीज छूट जाती है। तो दोस्तों आप सभी को मैं बोलूंगा आपको टेंशन लेने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। जितना आपने किया है ना, ये मान लो आपने अपना 100% दिया है, आपने अपनी पूरी मेहनत की है, तो टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है। बस अब जितना किया है उसको रिवाइज करना है फटाफट फटाफट फटाफट। मतलब 2 से 3 घंटे खुद के लिए रखने हैं रात को सोने से पहले, कि 2 से 3 घंटे में एक बात बोलूंगा कि आपकी जब रात को पढ़ाई हो तो रात को 10 बजे अपनी पढ़ाई खत्म करो सारी, जहां भी आप देख रहे हो जो भी कर रहे हो। उसके बाद 2 घंटे खुद को दो, एक बार ये देखो कि आपको कौन कौन सा चैप्टर आता है, उन उन चैप्टर के बारे में सबसे पहले टिक करो। और सबसे मेन बात आपको बताना चाहूंगा कि दोस्तों कोई ऐसा नहीं कि जिसके 100% सिलेबस हुआ हो। और आप सभी को, जैसा मैंने आपको इंग्लिश में लास्ट वाले टाइम बताया था, आप सभी का पेपर इंग्लिश का मुझे पता बहुत अच्छा गया, नहीं गया तो कोई दिक्कत नहीं है, हम उसे मैथ में और अच्छा कर लेंगे क्योंकि हम अपना 100% दे रहे हैं। तो दोस्तों टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। और दोस्तों एक बात और बता दूं आप सभी को कि आपस में ना एक दूसरे को फोन करके मत पूछो कि तेरा कितना हो गया है, तूने कितना पढ़ लिया है, मतलब कोई डिस्कस करने की जरूरत नहीं है। ये मानो कि आप खुद अकेले हो और अकेले आपको पेपर देना है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, किसी से कोई कुछ डिस्कशन नहीं करना, ना कोई टीचर से ना किसी दोस्त से। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले आपको मैं बताना चाहूंगा कि सबसे पहले आपको क्या रिवाइज करना है, कैसे कैसे चीज स्टार्ट करनी है और कैसे कैसे आपको पेपर अटेम्प्ट करना है। सबसे पहले उन चैप्टर को टिक करो जो सबसे ज्यादा आपके स्ट्रोंग है, मतलब जिनमें आपको 100% ये पता है कि इसमें तो कैसा भी क्वेश्चन आ जाए मैं इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर लूंगा। उसके बाद आगे के मैं आपको कहानी पूरी बताता हूं कैसे कैसे आपको चीजें स्टार्ट करनी है। तो सबसे पहले दोस्तों इसको करने के बाद आप क्या करोगे प्यारे प्यारे दोस्तों, आपको कुछ नहीं करना, बस आपके दिमाग में एक ही चीज होनी चाहिए कि सबसे पहले आपको lastminute tips में क्या ध्यान रखना है कि रीडिंग करो, मतलब जो भी आपके फॉर्मूले ना सबको रीड आउट कर लो। जितने भी आपके पास फॉर्मूला जो शीट अगर आपके पास फॉर्मूला है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया हुआ है, वो जाके आप FORMULA SHEET देख सकते हो और टेलीग्राम चैनल पे भी अपलोड कर दी गई है। तो आप सबसे पहले क्या करो, सारे फॉर्मूले एक बार दिमाग में फिट कर लो जो जो आपके चैप्टर के आ रहे हैं, चाहे वो क्वाड्रेटिक के हो, चाहे बोले तो आपके स्टैटिक्स के हो, चाहे बोले तो आप जो भी आपके फॉर्मूले आ रहे हैं ना, सरफेस एरिया वॉल्यूम, जितने फॉर्मूले हैं सबको एक बार दिमाग में रट लो, देख लो क्या क्या फॉर्मूले हमारे यूज आने वाले हैं। उसके बाद क्या करना है दोस्तों, आपको सबसे उसके बाद करना है पेपर एनालिसिस करना है। मतलब आपको 15 मिनट मिलेगी, 15 मिनट में आपको पूरा पेपर अच्छे से पहले अटेम्प्ट नहीं करना, बस अपने दिमाग में ये सोच लेंगे, सारा दिमाग के हमारा सारा दिमाग हम खोल लेंगे कि हमें कैसे कैसे करना है, किस किस क्वेश्चन में क्या लिखना है, किस किस क्वेश्चन को कैसे अटेम्प्ट करना है। सबसे पहले दोस्तों आप क्या करना, अपना जो भी पेपर अटेम्प्ट करो उसको सेक्शन वाइज अटेम्प्ट करना। आपके जितने भी सेक्शन है एग्जाम में उनको सेक्शन वाइज अटेम्प्ट करना। ये नहीं है कि आपने क्या करा डायरेक्ट आप हर सेक्शन पे पहुंच गए, आपने लास्ट सेक्शन पे पहुंच गए। आप सेक्शन वाइज अटेम्प्ट करो पूरा पेपर को, ठीक है। आप सेक्शन ए से स्टार्ट कर रहे हो तो ए बी सी ऐसे अटेम्प्ट करना है आपको पूरा पेपर, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, पूरा सेक्शन जब देख लोगे तो आप ये देखो कि इजी क्वेश्चन कौन से हैं आपके, ऐसे क्वेश्चन जो आपको बिल्कुल इजी है, जहां आप डायरेक्ट अप्रोच लगा रहे हो या डायरेक्ट कोई भी आपका फॉर्मूला है वो आप लगा रहे हो, ठीक है। और वो क्वेश्चन आपको बिना मतलब इतना दिमाग चलाए वो आप, आपको इजीली सोल्व हो रहे हैं। तो पहले उन क्वेश्चन को टिक करो, जैसे टिक कर दिया आपने फिर आप आ जाओ कैलकुलेशन बेस्ड क्वेश्चंस में। ऐसे क्वेश्चन देखो जिनमें आपको सबसे ज्यादा कैलकुलेशन करनी पड़ेगी। सबसे पहले आपने क्या टिक करा, इजी क्वेश्चंस। पेपर अटेम्प्ट करने से पहले क्या करा आपने, सबसे पहले इजी क्वेश्चन को टिक करा, उस पर क्या लिख दिया ई, पेंसिल से लिख दो पेपर पे ई, ठीक है। उसके बाद ये देखो किस क्वेश्चन में आपको कैलकुलेशन करनी पड़ रही है, जहां सबसे ज्यादा कैलकुलेशन आपको पता है सरफेस एरिया, वॉल्यूम और स्टैटिक्स में करनी पड़ेगी, उन पे लिख दो सी। क्या लिख दो दोस्तों, सी बोले तो कैलकुलेशन। और उसके बाद ध्यान रखना कैलकुलेशन में आप इतना ध्यान रखना एलसीएम, एचसीएफ, प्लस माइनस, इनकी सबसे ज्यादा गलती होती है। और यूनिट डायमेंशन का अच्छे से ध्यान दे लेना। अगर पूरा क्वेश्चन मीटर में है तो मीटर में करना, सेंटीमीटर में है तो सेंटीमीटर में करना। और देखना सबसे ज्यादा यूनिट आपकी चाहे मीटर में हो तो उसको मीटर में चेंज करो, और सबसे ज्यादा यूनिट अगर क्वेश्चन में सेंटीमीटर में दी हो तो उसको सेंटीमीटर में चेंज करो। यूनिट का जरूर ध्यान रखना। आपको पता है सरफेस एरिया वॉल्यूम की जो आपकी जो सरफेस एरिया की होती है यूनिट होती है, एरिया की यूनिट होती है, ठीक है। सरफेस एरिया में जहां एरिया की यूनिट होती है वो होती है आपकी स्क्वायर में, और आपकी वॉल्यूम की यूनिट होती है क्यूब में। तो यूनिट का हमेशा ध्यान रखना, ठीक है, क्योंकि यहां से एक मार्क्स आपका कट सकता है, ठीक है। उसके बाद क्या करना है आपको कि लास्ट में जब आप देखो, लास्ट में क्या करना है, कैलकुलेशन वाले के बाद आप देखना केस बेस्ड स्टडी आपके कौन से हैं। तो जो केस बेस्ड स्टडी आपको अच्छे से आते हो या जो आपको पता हो कि ये मैं क्वेश्चन कर लूंगा, लॉन्ग में ये कर लूंगा, केस स्टडी ये कर लूंगा, तो वो क्वेश्चन को आपको अटेम्प्ट करना है। उसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों, जो क्वेश्चन आपको लग रहा है कि ये क्वेश्चन मुझसे नहीं हो पाएंगे, मतलब जो क्वेश्चन क्या आपके बिल्कुल डिफिकल्ट है या मतलब आप जिनमें कुछ सोच नहीं पा रहे हो, उन क्वेश्चन को सबसे लास्ट में आपको अटेम्प्ट करना है, ठीक है। आई बात समझ में। नंबर वन पे आपको बता दिया मैंने, इजी क्वेश्चन करो। दूसरे में इजी क्वेश्चन वही करो जिनमें डायरेक्ट फॉर्मूला अटेम्प्ट हो रहा है। दूसरे नंबर पे कैलकुलेशन करो आप। तीसरे नंबर पे आपको बता दिया मैंने कि उन क्वेश्चन को करो जहां पे आपको डायरेक्ट फॉर्मूला लग रहा है या केस बेस्ड स्टडी आपके हो रहा है, ठीक है। उसके बाद फोर्थ नंबर पे आपको क्या करना है, उन क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है जो आपके डिफिकल्ट क्वेश्चन हो, मतलब जिन क्वेश्चन में आपको लग रहा है कि ये क्वेश्चन मेरे से नहीं हो पाएंगे, उनको लास्ट में अटेम्प्ट करना है। उसके बाद आपको क्या करना है, दस से पंद्रह मिनट आपको बचानी है लास्ट में पेपर के टाइम, आपको सारे क्वेश्चन के आंसर एक बार देख लेने, सारे क्वेश्चन के आंसर देख लेना और चेक कर लेना कि जो आपने आंसर जो करा है उनमें यूनिट का ध्यान, सबसे पहले किसका ध्यान रखना, अपनी यूनिट्स का ध्यान रखना, कि बोले तो यूनिट्स का, ठीक है। उसके बाद यूनिट्स का ध्यान रखने में आप ये देख लेना कि आपने जो प्लस माइनस किया है, एलसीएम एचसीएफ लिया है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन में सबसे ज्यादा गलती होगी आपकी एचसीएफ, एलसीएम और प्लस माइनस में, ये जरूर ध्यान रखना प्यारे प्यारे दोस्तों। उसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों, क्योंकि आप ये सोच लेना कि अपना 100% दो, जितना आपको आता है ना उतना एक टॉपर को आता है। तो ध्यान रखना कभी किसी से खुद को कम मत समझना, चाहे आपको कितना ही आता हो। दोस्तों मैं फिर बोल रहा हूं, जिस दिन आपने ये सोच लिया ना कि आपका 50% कोर्स है तो आप टॉपर्स के बराबर बन जाओगे। मतलब क्या होता है कि पेपर का जो लेवल होता है ना वो डिपेंड करता है कि एग्जाम में आपका प्रेशर कैसा है, एग्जाम में आप क्या क्या सोच रहे हो, ठीक है। तो एग्जाम में बिल्कुल कूल रहना है, बिल्कुल जो नहीं आ रहा कोई दिक्कत नहीं, अगर मुझे नहीं आ रहा समझ लो किसी को नहीं आ रहा, आई बात समझ लो, तो टेंशन बिल्कुल नहीं लेनी, ठीक है, क्योंकि अभी तो आपको आगे और आगे जाना, इलेवंथ क्लास में, ट्वेल्थ क्लास में आईआईटी, नीट, एनडीए की भी आपको तैयारी करनी है, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है कि किसी भी क्वेश्चन को अटेम्प्ट करो तो साफ साफ लिख रहा है कि how to attempt question, मतलब किसी भी क्वेश्चन को हमें कैसे अटेम्प्ट करना है। तो कोई भी क्वेश्चन अटेम्प्ट करो ना दोस्तों, अगर आपको टॉपर बनना है और आपको पूरे मार्क्स लेने हैं एग्जामिनर से, तो किसी भी क्वेश्चन को कम से कम 3 से 4 स्टेप में आप अटेम्प्ट करो। कितने स्टेप में? 3 से 4 स्टेप में। और क्या क्या लिखना है, स्टेप नंबर 1 में आप लिखो गिवन आपको क्या दिया हुआ है, मतलब क्या गिवन दिया हुआ है वो देख लो कि आपको जो भी गिवन दिया हो, चाहे सर्कल का हो, चाहे कंस्ट्रक्शन का हो, चाहे क्वाड्रेटिक इक्वेशन का हो, चाहे सरफेस एरिया वॉल्यूम का हो, मतलब गिवन क्या है वो सारा लिख लो। उसके बाद दूसरी स्टेप लिखो, देखो ऐसे कैसे लिखना है। स्टेप नंबर 1, आपको स्टेप नंबर 1 में स्टेप नंबर 1 मत लिखना, वहां पे आप डायरेक्ट लिखोगे गिवन। क्या लिखोगे? गिवन में आपको जो जो दिया है। सेकंड में आपको जो भी लेट मानना है या जो भी सपोज, लेट सपोज या we know that हम जानते हैं, तो सेकंड स्टेप ये होनी चाहिए हमारे को क्या, गिवन के बाद लेट सपोज और we know that. और थर्ड स्टेप में, थर्ड और फोर्थ स्टेप जो रहेगी, अगर आपका डायग्राम है क्वेश्चन में तो डायग्राम बनाओ भाई, डायग्राम अच्छे से बनाना है। देखो डायग्राम बिल्कुल क्लीन बनाना, पेंसिल से बनाना, बिल्कुल साफ सुथरा डायग्राम, ठीक है। अगर आप पेन से बना रहे हो तो पहले पेंसिल से बना के देख लेना अपना रफ डायग्राम, और अगर पेंसिल से बनाते हो तो बिल्कुल क्लीन बनाना, चाहे पेन से बनाओ चाहे पेंसिल से बनाओ, लेकिन मैं बोलूंगा पेंसिल से बनाओ लेकिन बिल्कुल क्लीन बनाना, क्योंकि डायग्राम का एक मार्क्स आपको बिल्कुल फ्री मिलेगा, ठीक है। उसके बाद क्या करना, उस क्वेश्चन को आगे पूरा अच्छे से सोल्व करना। और दोस्तों ये जो पेपर पूरा आप सोल्व करोगे बिल्कुल clean, neat and clean writing में करना, वहां ऐसे मत करना काट रहे हो फिर काट रहे हो फिर कर रहे हो, बिल्कुल काटा पीटी बिल्कुल नहीं करनी है। उन क्वेश्चन में देख लेना कि आपको काटा पीटी हो रही हो तो पहले एक साइड में आप क्या करना, आपकी जो कॉपी होगी एक साइड में पेज ले, पेज में साइड में क्या करना, स्केल से एक सीधी लाइन खींचना, वहां लिखना रफ वर्क। पहले उस क्वेश्चन को रफली सोल्व करके देख लो कि आप उस क्वेश्चन को आपको लग रहा है नहीं हो पाएगा, उसको सोल्व हो रहा है क्या, अगर हो रहा है तो फिर उसके बाद आप क्या करो, उस क्वेश्चन को अच्छे से सोल्व करो, ठीक है। और रफ जो भी हो ना आपकी, या तो कॉपी के बीच में करना और कॉपी के पीछे नहीं करो। सबसे अच्छा बात बताऊं तो रफ वर्क करने के लिए अपनी कॉपी के साइड में एक लाइन खींचना और वहां लिखना रफ वर्क, और रफ वर्क में पेंसिल, पेंसिल से रफ वर्क करना, पेंसिल से। और जब पूरा रफ वर्क हो जाए तो उसको आप क्या कर सकते हो, रफ भी कर सकते हो, मतलब मिटा भी सकते हो। और आपको ऐसा लग रहा हो कि मैं कोई क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं कर पा रहा, ये क्वेश्चन मुझे समझ में नहीं आ रहा, तो अपने जो भी ट्रिक मैंने आपको बताई थी, जो भी हर, हर चैप्टर की मैंने आपको ट्रिक बताई है, तो वहां ट्रिक अप्लाई करके आंसर जरूर लिख के आ जाना, एक मार्क्स आपको वहां से जरूर मिल जाएगा।
और अगर फिर भी समझ में नहीं आ रहा हो आंसर के अलावा तो स्टेप लिख देना, जो गिवन दिया हो सबसे पहले गिवन में नंबर गिवन दिया वो लिख देना, लेट we know जो भी आप मान रहे हो वो लिख देना, और आगे नीचे क्या कर देना, आंसर लिख देना। आपको गारंटी दे रहा हूं, अगर तीन मार्क्स का क्वेश्चन होगा ना तो डेढ़ मार्क्स जरूर देगा, मतलब आधे जो भी मार्क्स होगा, चार का होगा तो दो से ढाई मार्क्स आपको जरूर दे देगा एग्जामिनर। वो सोचेगा कि बच्चे ने चलो कुछ नहीं आ रहा था, कम से कम कुछ तो ये लिखा है। कॉपी खाली मत छोड़ के आना, अगर कोई भी क्वेश्चन आपको नहीं आ रहा हो तो उसको भी अटेम्प्ट करके आना, क्योंकि आपके लिए नेगेटिव मार्किंग्स बिल्कुल नहीं है। क्या पता एग्जामिनर कुछ ऐसा लग जाए, वो देखे कि बच्चे ने अपना हंड्रेड परसेंट दिया तो मैं भी इस बच्चे को खुश होकर मार्क्स दे दूं, ठीक है। और लास्ट में कुछ नहीं करना दोस्तों, बिल्कुल अपना दिमाग को क्या करना, बिल्कुल स्कूल एंड क्या, क्या करना है, बिल्कुल कूल रखना। मैं पूरे पेपर के टाइम बिल्कुल ये मत सोचना ये मुझे नहीं आ रहा, मैं पीछे वाले को देख लूं, नहीं भाई, अपना हंड्रेड परसेंट देना, गारंटी दे रहा हूं, आप अपना हंड्रेड परसेंट दोगे तो वो मालिक जरूर आपको उसका अच्छा रिजल्ट देगा। तो best of luck guys, exam फोड़ के आओगे, जैसे मैंने बोला आपको पेपर फोड़ के आना, forty out of forty number लाने की कोशिश करना। और दोस्तों आपको एक बात और बता दूं, आप इस वीडियो को पूरी वीडियो आपने देखी तो आपको लास्ट में एक बात बता रहा हूं दोस्तों कि मैं सुबह जिस दिन आपका एग्जाम होगा उस दिन आपके साथ एक ही एक साथ सेक्शन लेके आ रहा हूं, ऐसी क्लास लेके आ रहा हूं जहां आपको मतलब एग्जाम में अगर आपको और भी डर लग रहा है ना तो वहां आपका सब चीज क्रिस्टल क्लियर हो जाएगी। अभी तक भी कुछ नहीं पढ़ा तो इतनी गारंटी दे रहा हूं, twenty five plus thirty plus twenty five से लेके थर्टी मार्क्स आप लिया, अगर आपने अच्छे से पढ़ लिया तो गारंटी के साथ दोस्तों फोर्टी आउट ऑफ फोर्टी आप आराम से लेके आओगे। और दोस्तों आपसे एक बात बोलना चाहूंगा वीडियो के लास्ट में, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो एक प्यारा सा अपना लाइक करना और कमेंट करके जरूर बताना दोस्तों कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। Best of luck guys.